स्वागत है भाई एक और शानदार वीडियो में। एंड ये जो की अब मेरे हाथ में देख रहे हैं वो बिलोंग करती है इस प्रोडक्ट को। टाटा पंच हमारे सामने खड़ी है। बेस वेरिएंट ये खड़ा है CNG के अंदर प्योर वेरिएंट खड़ा है। एंड टाटा की भाई काफ़ी अच्छी चीज़ है कि टाटा आपको अपने सभी वेरिएंट्स में CNG देती है। ऐसा नहीं है कुछ अदर ब्रांड की तरह कि आपको भाई बेस में CNG नहीं मिलेगी। CNG के लिए आपको सेकंड बेस या टॉप पर जाना पड़ेगा। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है टाटा के अंदर आपको बेस वेरिएंट में भी CNG मिलती है। And five star safety rating के साथ गाड़ी आती है भाई पंच टाटा का टैंक भी कुछ लोग इसको बोलते हैं। तो सारी चीज़ें वीडियो में कवर करेंगे, क्या कुछ फीचर ये गाड़ी आपको ऑफर करती है, क्या कुछ प्राइस रेंज है, क्या कुछ माइलेज है, तो सारी चीज़ें यार वीडियो में कवर करने वाले हैं। फ्रंट लुक से स्टार्ट करते हैं भाई, कुछ इस तरीके की फ्रंट लुक आती है, काफ़ी बॉक्सी सा डिज़ाइन यहाँ पर टाटा ने रखा है। हैवी सी गाड़ी देखने में लगती है यार, फ्रंट से मजबूत सी भाई, मजबूत है गाड़ी वैसे, बट देखने में भी ना भाई वही वाली फील आती है कि काफ़ी मजबूत गाड़ी है। हेडलैम्प्स की बात करें तो आपको हेलोजन बल्ब के साथ आपको सिंगल हेडलैम्प आपको देखने को मिलेगा, सिंगल हेलोजन बल्ब आपको मिलता है। डीआरएल भी आपको मिलती है भाई बेस वेरिएंट के अंदर, बट इनमें भी आपको हेलोजन बल्ब देखने को मिलेगा, एलईडी नहीं है। टर्न इंडिकेटर आपको इधर मिलता है। फॉग लैम्प वगैरह आपके मिसिंग है, बेस वेरिएंट है भाई, अलग से आप लगवा सकते हो फॉग लैम्प। एंड इधर आप देखते हो भाई ग्लॉसी टच आपको मिल जाता है पूरे ये आपके हुड के नीचे। टाटा का लोगो अपडेट कर दिया है, टू डी लोगो आपको मिलता है, अब थ्री डी लोगो नहीं मिलने वाला है। एंड रेडिएटर ग्रिल आप देखो भाई, ट्राई एरो डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है रेडिएटर ग्रिल पे। एंड ये बम्पर आपका पूरा मैट फिनिश के अंदर आपको मिलता है। ये वाला पार्ट आपका बॉडी कलर्ड हो गया, बट ये नीचे आपको मैट फिनिश के अंदर ब्लैक देखने को मिलेगा। एंड अब बात करें इंजन वगैरह की तो 1.2 लीटर नेचुरल एस्पिरेटेड 3 सिलेंडर इंजन के साथ गाड़ी आती है, जो आपको पावर डिलीवर करता है पेट्रोल के अंदर 86 bhp की पावर एंड टॉर्क प्रोड्यूस करता है 113 न्यूटन मीटर का। वही अपनी CNG गाड़ी है, CNG में आपको भाई ये गाड़ी टॉर्क डिलीवर करेगी 98 न्यूटन मीटर का। तो भाई कोई इशू नहीं है किसी तरीके का। इस इंजन ऑप्शन के साथ आपको ऑलमोस्ट सारी गाड़ियाँ सेम पावर टॉर्क डिलीवर करने वाली है। एंड माइलेज वगैरह की बात करें तो भाई ए आई जो क्लेम करती है 26.32 की ए आई माइलेज क्लेम करती है। बाकी हमने स्पेशल वीडियो बना रखी है माइलेज टेस्ट के ऊपर, पूरी वीडियो आप देख सकते हैं। करीब 25 के अप्रॉक्स माइलेज इस गाड़ी ने दी है हमें। तो भाई माइलेज तो काफ़ी अच्छी रही थी गाड़ी की, पूरी एसी में हमने यूज़ की थी, किसी तरीके का कोई इशू मेरे को नहीं लगा माइलेज के अंदर। कुछ लोग कंप्लेंट रहती है कि भाई माइलेज कम आती है, आप वो वीडियो जाकर देख सकते हैं, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख लेना भाई माइलेज की वीडियो। बाकी अब बात करते हैं साइड प्रोफाइल की। एंड ये भाई कुछ इस तरीके की साइड प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। अगर यहाँ पर आप टायर साइज़ देखें तो आर फिफ्टीन का टायर साइज आपको देखने को मिलता है स्टील रिम के साथ। एंड व्हील कवर वगैरह आपको बेस वेरिएंट के अंदर नहीं मिलेंगे। ये आपको व्हील हब मिल रहा है जो आपके नट बोल्ट्स वगैरह को कवर करता है, पूरे आपको ये स्टील रिम को कवर नहीं कर पाता है। आप अलग से लगवा सकते हैं, करीब तीन हज़ार रुपये का भाई लगता है शोरूम से अगर आप लगवाते हैं चारों व्हील कवर्स।
व्हील आर्च क्लाइडिंग आपको देखने को मिल जाएगी। एंड बात करें ग्राउंड क्लियरेंस वगैरह की तो 187 mm का ग्राउंड क्लियरेंस गाड़ी आपको ऑफर करती है, जो काफ़ी ज़बरदस्त है भाई। एंड साइड क्लाइडिंग आपको देखने को मिल जाती है डोर्स पर, तो भाई गलावट वगैरह से या फिर डोर को काफ़ी प्रोटेक्ट करती है ये। डोर ओपन करते हैं तो यही वाला पार्ट आपका सबसे पहले टच होता है, तो डोर आपका सेफ रहने वाला है। एंड रनिंग बोर्ड पर भी आपको क्लाइडिंग देखने को मिलती है भाई। एंड ये एरो का पार्ट आप देख रहे हो भाई, काफ़ी स्मार्टली वर्क यहाँ पर टाटा ने किया है। जैक एंड वगैरह कुछ लगाना है, दोनों ही साइड आपको मिलता है, रियर में भी एंड फ्रंट में भी। तो भाई यहाँ बिल्कुल इसके नीचे आप जैक यूज़ कर सकते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ टाटा ने दी है। ओ आर वी एम आपको मैट फिनिश के अंदर मिलते हैं, black with L E D turn indicator. Door handle वगैरह भी आपको ब्लैक मिलने वाले हैं मैट फिनिश के अंदर, बट एक जो कलर है भाई ग्रे खड़ा है एंड इसमें मैच से आपके हो जाते हैं, तो आप अगर इनको बॉडी कलर ना भी कराओ तो भी कोई इशू नहीं है, अदरवाइज आप बॉडी कलर करा सकते हो भाई। सात सौ रुपये का पर पीस होने वाला है आपका शोरूम से, तो आप दोनों साइड का भाई आपको करीब हो गए अट्ठाईस सौ रुपये के आपके होंगे दोनों डोर हैंडल एंड भाई ओ आर वी एम वगैरह। बी पिलर आपको मैट फिनिश के अंदर देखने को मिलता है ब्लैक। एंड अब बात करते हैं रियर प्रोफाइल की। एंड ये भाई कुछ इस तरीके की रियर प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। यहाँ पर आपको जो टेल लैम्प्स मिलते हैं वो भी हेलोजन बल्ब के साथ मिलते हैं, बिल्कुल बेस वेरिएंट है। टर्न इंडिकेटर आपका इधर हो गया। आई सी एन जी की बैजिंग आपको मिल जाती है, इंटेलिजेंट सी एन जी आपको इस गाड़ी के अंदर मिलती है। पंच की बैजिंग यहाँ पर हो गई। सेंटर में आपको मिलता है टाटा का two D logo and reverse fog lamp आपको बिल्कुल नीचे देखने को मिलता है भाई इस गाड़ी के अंदर। रिवर्स पार्किंग सेंसर्स आपको मिल जाते हैं, दो रिवर्स पार्किंग सेंसर मिलते हैं एंड पूरा आपका जो बम्पर है रियर वाला वो भी मैट फिनिश के अंदर ब्लैक मिलता है। स्पेयर व्हील आपको बिल्कुल नीचे मिलता है भाई, ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी के साथ गाड़ी आती है, तो स्पेयर व्हील आपका बिल्कुल नीचे दिया है एसयूवी की तरह बिल्कुल proper. High mounted stop lamp आपको इधर मिलता है। सीएनजी का स्टिकर हो गया, वोकल फॉर लोकल का स्टिकर आपको देखने को मिल जाता है। एंड अब बात करते हैं भाई बूट स्पेस की, तो रिक्वेस्ट सेंसर आपको मिलता है बेस वेरिएंट से ही। एंड बूट आप देखो भाई करीब इतना आपको बूट स्पेस मिलता है। सीएनजी गाड़ी होने के बाद भी आपको अच्छा खासा बूट स्पेस इस गाड़ी के अंदर मिलता है। सीएनजी सिलेंडर की प्लेसमेंट जो है वो भाई आपकी इधर है, ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी का यूज़ टाटा ने किया है ताकि आपको बूट स्पेस अच्छा खासा मिल सके। वन वन के जी के आपको दो हुक मिलते हैं भाई, कुछ भी आप सामान वगैरह यहाँ पर लटका सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एंड इन इमरजेंसी अगर आपको बूट और ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो तो आप अपनी सीट को हंड्रेड परसेंट फोल्ड कर सकते हैं एंड आपका बूट जो है भाई और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, अपनी नीड के हिसाब से आप फोल्ड कर सकते हैं। एंड अब चलते हैं भाई गाड़ी के अंदर, अंदर आपको क्या कुछ फीचर मिलते हैं वो दिखा देता हूँ। एंड ये इंटीरियर आप देखो यार, पूरी गाड़ी का ड्यूअल टोन इंटीरियर आपको देखने को मिलता है। मैट फिनिश के अंदर ब्लैक एंड ये वाइट सा शेड आपको मिल जाता है सेंटर में। एंड डोर्स वगैरह आप देखते हैं तो अगेन आपको ड्यूअल टोन डोर देखने को मिलेंगे। वाइट सा यहाँ पर भी दे दिया है आपको, बट ये भाई प्योर प्लास्टिक है, कहीं भी सॉफ्ट टच का यूज़ नहीं किया है। फ्रंट टू पावर विंडोज़ आपको मिलती हैं and driver window one shot down है भाई, बेस वेरिएंट में आपको वन शॉट डाउन दे रहा है टाटा।
यहाँ भाई आप करीब हाफ लीटर की बोतल रख पाएंगे, कुछ इतना स्पेस आपको मिलता है। एंड अम्ब्रेला होल्डर भी आपको मिल जाता है डोर्स में। भाई करीब आठ सौ नौ सौ रुपये का आपको अम्ब्रेला आएगा, शोरूम से आपको लेना होगा। एंड यहाँ पर आप उसको रख सकते हैं। डोर लॉक ग्लॉसी टच के साथ आपको मिलते हैं। एंड स्पीकर वगैरह के लिए आपको जगह दी हुई है भाई, स्पीकर एंड ट्विटर के लिए। बट बेस वेरिएंट है तो आपको इन्फोटेनमेंट में स्पीकर वगैरह या इन्फोटेनमेंट सिस्टम कुछ भी नहीं मिलता, सिर्फ आपको जगह मिलती है। सीट्स वगैरह की बात करें तो फुल्ली फैब्रिक सीट आती है भाई, बकेट फिट कुछ इस तरीके की, फोर वे मैनुअल एडजस्टेबल के साथ है, हाइट एडजस्टेबल का ऑप्शन नहीं मिलता है। Driver and co driver headrest दोनों ही आपको मिलते हैं हाइट एडजस्टेबल। एंड अब बैठते हैं भाई गाड़ी के अंदर। तो स्टेयरिंग व्हील आप देख रहे हो, फ्लैट बॉटम स्टेयरिंग व्हील आपको मिलता है। सेंटर में आपको टू डी लोगो टाटा का आ गया। एंड ये टिल्ट फंक्शन के साथ आता है, हाइट अकॉर्डिंग आप अप डाउन एडजस्ट इसको कर सकते हैं। एंड भाई जो CNG स्विच है वो आपको इधर मिलता है, फ्यूल स्विच करने के लिए जो बटन मिलता है आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। ये भाई हमने गाड़ी ऑन की और ये CNG का जो भाई आपकी लाइट है ऑन हो चुकी है, आपकी गाड़ी CNG पर ही स्टार्ट हो जाएगी। ऐसा कुछ नहीं है कि गाड़ी में पेट्रोल होना चाहिए, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ यार टाटा आपको देती है। एंड बाकी आप यहाँ से स्विच कर सकते हैं पेट्रोल या CNG जहाँ भी आपने रखनी है। यहाँ भाई आपको करीब काफ़ी बड़ा सा आपको स्पेस मिलता है, वॉलेट वगैरह आप रख सकते हैं या फिर फ़ोन वगैरह आप रख सकते हैं, आपकी चॉइस, आप जो कुछ भी रखना चाहें। एंड अब बात करते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। तो भाई कुछ इस तरीके का फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिलता है। इधर आपको मिलता है आरपीएम मीटर, ये आपका CNG का गेज हो गया, ये आपका पेट्रोल का गेज हो गया, सेंटर में आपका स्पीडोमीटर हो गया, ओडो टोटल गाड़ी कितने चली है, टाइम वगैरह, डोर वगैरह ओपन है, ये कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शो कर रहा है भाई। एंड सेंटर में आप देखेंगे तो भाई इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वगैरह, सॉरी इंफोटेनमेंट सिस्टम वगैरह आपको कुछ नहीं मिलता। ये जो पार्ट है ये आपका यहाँ से इस तरीके से दिया है कि आप इसको हटा के अलग से इंफोटेनमेंट सिस्टम लगवा सकते हैं। अगर आप शोरूम से लगवाते तो करीब कॉस्ट करता है बत्तीस हज़ार रुपये का। नाइन इंचेस का एंड्रॉयड सिस्टम आपको लगा के देंगे with reverse parking camera. AC panel आपके इधर मिल जाते हैं एंड इनके चारों साइड आपको मिलता है ग्लॉसी टच। एसी भाई आपका फुल्ली मैनुअल आता है, बट लुकिंग जो है वो ऑटोमेटिक टाइप की है, देखने में लगता है ऑटोमेटिक है, बट ये भाई कुछ इस तरीके से ऑपरेट होता है। ये फैन स्पीड आपकी हो गई एंड ये टेम्परेचर आपका हो गया लेफ्ट में बिल्कुल भाई आपका नॉर्मल हो गया, मतलब कम हो गया 18 डिग्री तक, एंड राइट में आपका ये हीटर हो गया। तो ये कुछ इस तरीके का एसी आपको मिलता है। इधर आपको कुछ स्पेस मिलता है, फ़ोन वगैरह आप रख सकते हैं। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी खड़ी है। एंड इधर आप देखोगे भाई एक ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट आपको मिल जाता है एंड टू कप होल्डर्स इधर हो गए। एंड टॉप पर आप देखेंगे तो भाई बिल्कुल सिंपल I R V M मिलता है, मैनुअल डिमिंग फंक्शन भी आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। टॉप पर एक रीडिंग लैंप मिलता है एंड ये भाई थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, ऑटोमेटिक भी यही है एंड मैनुअल वाला बटन भी यही है, तो आपको आइडिया नहीं लगता कि ये भाई डोर पे है या फिर बिल्कुल मैनुअल पे है। तो कई बार गाड़ी का डोर लॉक करने के बाद भी ये लाइट ऑन रह जाती है, तो आपको फिर से ये एक बार प्रेस करना होता है तभी आपका ऑटोमेटिक पे आता है।
एंड अब बात करें ग्लव बॉक्स की, तो भाई करीब इतना बड़ा आपको ग्लव बॉक्स मिलता है एंड ये ट्विन अपार्टमेंट के साथ आता है। ये भाई आप यहाँ पर करीब टैबलेट होल्डर भी मिल जाता है, वॉलेट टैबलेट वगैरह कुछ भी यहाँ पर रख सकते हैं। ये वाला पोर्शन अलग है एंड ये भाई अलग है एंड ये सिंपल ग्लव बॉक्स है, कोई आ, इसमें आपको कोल्ड वगैरह का फंक्शन नहीं मिलता है। फर्स्ट एड किट, कुछ मैनुअल्स यहाँ पर रखे हुए हैं। एंड अब चलते हैं भाई गाड़ी की रियर वाली सीट पर। रियर में आपको क्या कुछ स्पेस मिलता है वो दिखा देता हूँ, बट उससे पहले हम अपनी ड्राइवर सीट को कर लेते हैं अपनी हाइट अकॉर्डिंग एडजस्ट। एंड ये आगे भाई अभी हम रियर में एंड नी रूम में आपको दिखा दूँ तो यार नी रूम आप देखो करीब इतना आपको नी रूम मिलता है। ये पूरा हाथ ओपन नहीं हो रहा, पूरा हाथ ओपन होता है तो करीब यहाँ तक थंब आता है, थोड़ा सा कम है। बाकी यार काफ़ी अच्छा खासा नी रूम आपको गाड़ी ऑफर करती है। किसी तरीके से आप पैर अप करो कोई इशू नहीं है। थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा खासा आपको मिलता है, तीन लोग इजीली बैठ पाएंगे, कुछ इतना स्पेस आपको मिलता है। एंड रियर वाले जो हेडरेस्ट है वो मिलने वाले हैं, फिक्स्ड हाइट एडजस्टेबल का ऑप्शन नहीं मिलेगा। एंड अब बात करते हैं हेडरूम की। हेडरूम आप देख लो यार, करीब इस तरीके से आपको हाथ ओपन करना होगा, करीब चार उंगलियों के बाद भी तीन उंगलियां और आ सकती हैं, करीब इतना आपको हेडरूम मिलता है। तो भाई हेडरूम का तो कोई इशू नहीं है। तो यार ये थी अपने सामने टाटा पंच CNG के अंदर बेस वेरिएंट, प्योर वेरिएंट। बात करें प्राइसिंग वगैरह की तो इस वेरिएंट का जो एक्स शोरूम कॉस्ट करता है seven lakh twenty three thousand ex showroom cost करता है इस वाले वेरिएंट का। तो करीब एक लाख रुपए और आपके प्लस हो जाएंगे, करीब नब्बे हज़ार रुपये के समथिंग। एंड ये आपको ऑन रोड पड़ेगी भाई आठ लाख पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार रुपये के आसपास आपको ऑन रोड पड़ जाएगी। फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ गाड़ी आती है एंड भाई एसयूवी सेगमेंट आपका हो जाता है। तो मेरे हिसाब से तो बेस्ट चॉइस है यार, किसी तरीके का कोई इशू नहीं है। बाकी आप मुझे बताओ भाई कमेंट करके गाड़ी आपको कैसी लगी, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। एंड वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.